छोटे छोटे प्रयास, छोटे छोटे प्रयास बड़ा परिवर्तन लाते हैं, बड़ा परिवर्तन लाते हैं। इंडियन क्रिकेट प्लेयर्स पर एक रिसर्च की गई और उस रिसर्च में उन प्लेयर्स को शामिल किया गया था जिन्होंने प्रैक्टिस में कम से कम पांच वर्ष का समय लगाया और इन कैटेगरी को डिवाइड किया गया गुड, बेटर एंड बेस्ट में। और इस रिसर्च से एक आंकड़ा निकल कर आया कि इन प्लेयर्स को सात दिन में 28 से 30 घंटे की प्रैक्टिस करनी चाहिए थी, ऑन ऑन एवरेज चार से पांच घंटे की प्रैक्टिस। क्रिकेट प्लेयर की काबिलियत इस बात पर निर्भर करती है कि वो अपनी प्रैक्टिस में कितने घंटे का समय किस task में देता है। और ये बात केवल क्रिकेट प्लेयर पर लागू नहीं होती, हर उस व्यक्ति पर जो बिजनेस कर रहा है, जो प्रोफेशनल है, कि वो अपने बिजनेस में या अपने प्रोफेशन में on on average per day कितने घंटे का समय किस task पर इन्वॉल्व करता है और इस समय में जो task करता है उसमें उस task में किस चीज पर कितना ज्यादा समय देता है। जैसे जब क्रिकेटर प्रैक्टिस करते हैं तो कोई विकेट कीपिंग की प्रैक्टिस करता है, कोई बैटिंग की प्रैक्टिस करता है, कोई बॉलिंग की प्रैक्टिस करता है। तो ये डिपेंड करता है कि आप टोटल task में किस एक्टिविटी पर कितना ज़्यादा समय देते हैं और जिस एक्टिविटी पर आप जितना ज़्यादा समय देते हैं आप उसी एक्टिविटी में एक निपुणता हासिल कर लेते हैं। और ये बात केवल क्रिकेट पर लागू नहीं होती, अपने बिजनेस में या प्रोफेशनल लाइफ में भी आप किस task पर कितना ज़्यादा समय देते हैं। जैसे बहुत सारे लोग अपने बिजनेस में सेल्स पर फोकस करते हैं, इसीलिए वो सेल्स के एक्सपर्ट हो जाते हैं। कुछ लोग प्रोडक्शन पर फोकस करते हैं, कुछ मार्केटिंग पर फोकस करते हैं, कुछ नए क्लाइंटेज को जोड़ने पर फोकस करते हैं, कुछ फ्रेंचाइजी पर फोकस करते हैं, कुछ बिजनेस के डेवलपमेंट पर फोकस करते हैं, कुछ फाइनेंस पर फोकस करते हैं। इसका मतलब आप अपने बिजनेस या प्रोफेशन में जिस तरह की एक्टिविटी पर ज़्यादा फोकस करते हैं उसमें आपको बहुत ज़्यादा सफलता हासिल होती है। और क्रिकेटर्स की इस task की प्रैक्टिस में एक चीज़ को नोटिस किया गया, जितने भी क्रिकेटर्स गुड कैटेगरी में आते हैं वो ऑन एन एवरेज 15 से 20 घंटे का समय अपने प्रैक्टिस पर इन्वॉल्व करते हैं। एक हफ्ते में दो से तीन घंटे का समय वो अपनी प्रैक्टिस पर रोजाना खर्च करते हैं। सेकंड कैटेगरी जिसमें बेटर क्रिकेटर आते हैं, जब उनकी प्रैक्टिस का समय देखा गया तो ऑन एन एवरेज एक हफ्ते में 30 से 35 घंटे का समय वो अपनी प्रैक्टिस में लगाते हैं। ऑन ऑन एवरेज चार से पांच घंटे का समय वो पर डे अपनी प्रैक्टिस में कंज्यूम करते हैं। फ्रेंड्स, इसीलिए कहा जाता है कि practice makes a man perfect.
क्या बात है मिसेस माहेश्वरी, रोज रोज न्यू ज्वेलरी। लगता है हस्बैंड के पास काफी टाइम है तुम्हारे लिए।
ये है मेरा नया दोस्त जो मुझे लेटेस्ट ज्वेलरीज की शॉपिंग करवाता है। और मेरा ही नहीं, हम सबका नया दोस्त, माय आभूषण ऐप।
अब आपके विश्वसनीय जूलर आपके मोबाइल में प्योरिटी की surety with best prices and best offers. अभी डाउनलोड करें ऐप माय आभूषण।
और फ्रेंड्स, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सफलता पाने के लिए आपको प्रैक्टिस नहीं, deliberate practice करने की जरूरत होती है। मतलब अपनी क्षमताओं से ऊपर जाने की जरूरत होती है। जितनी भी क्षमता आपके अंदर है, यदि आप रोजाना मात्र 10% अपनी क्षमता में वृद्धि करते हैं तो आप देखेंगे कि कुछ ही समय में आपकी योग्यता और क्षमता कई गुना बढ़ जाती है। इसे तीन कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है। Number one, comfort zone. Number one, comfort zone. Number two, learning zone. Number two, learning zone. And number three, panic zone. तो सबसे पहले बात करते हैं comfort zone के बारे में। बहुत सारे लोग अपनी लाइफ में निरंतर comfort zone में जीते हैं, मतलब वो काम केवल करने के लिए करते हैं, मतलब काम करना या ना करना उनके मन पर भी डिपेंड करता है। इसीलिए वो केवल अपने घंटे पूरे करने के लिए काम करते हैं, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कि निश्चित समय अवधि में काम पूरा हुआ या नहीं हुआ, वो तो केवल अपने समय को पूरा करने के लिए ही काम करते हैं, इसीलिए वो निरंतर comfort zone में जीते हैं। Second point, that is learning zone. बहुत सारे लोग अपनी लाइफ में learning zone में होते हैं, मतलब out of comfort zone. वो हमेशा अपनी योग्यता, अपनी काबिलियत, अपनी गुणवत्ता को बढ़ाने पर काम करते हैं और वो हर चीज को सीखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं और अपनी योग्यता में इजाफा करने के लिए निरंतर तैयार होते हैं। वो कभी नहीं कहते कि ये काम मेरा नहीं है, ये काम मैं नहीं कर सकता, ये काम मुझे नहीं आता। उनका कहना होता है कि मेरा ये काम है, मैं ये कर सकता हूं, मुझे इसको करने के लिए थोड़ी सी knowledge की जरूरत होगी, यदि वो knowledge मुझे मिल जाए तो मैं इस काम को आसानी से कर सकता हूं। Yes, I can do this. और ऐसे लोग देखते ही देखते अपनी योग्यता, अपनी काबिलियत और अपनी गुणवत्ता को कई गुना बढ़ा लेते हैं और हमेशा प्रगति की ओर अग्रसर रहते हैं। इसीलिए जो लोग learning zone में होते हैं वो प्रैक्टिस नहीं, deliberate practice करते हैं। और deliberate practice में तीन बातें बहुत महत्वपूर्ण हैं। नंबर वन, स्पेसिफाइड task. ये लोग एक स्पेसिफाइड task को करने के लिए हमेशा प्रेरित होते हैं, करने के लिए हमेशा अग्रसर होते हैं। और साथ ही साथ ये लोग बेस्ट परफॉर्मेंस के लिए काम करते हैं, ना कि केवल काम करने के लिए। ये हमेशा ये प्रयास करते हैं कि मुझे अपनी परफॉर्मेंस को पहले की अपेक्षा और बेहतर देना है और निरंतर अपनी परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए प्रेरित रहते हैं। And the next most important thing, practice with mentor. जो लोग learning zone में होते हैं वो हमेशा अपनी लाइफ में Mentor बनाते हैं, अपना कोच बनाते हैं, अपना ट्रेनर बनाते हैं और उन ट्रेनर, कोच, Mentor के माध्यम से उस सफलता को हासिल करते हैं जिसे पाने का उद्देश्य और लक्ष्य उनके मन में होता है। Mentor और कोच को ये लोग निरंतर फॉलो करते हैं, क्योंकि हजारों वर्ष पहले गुरु चाणक्य ने कहा था, यदि सारा जीवन अनुभव करने पर लगाएंगे तो एक जीवन कम पड़ जाएगा। इसीलिए जीवन में सफलतम लोगों का साथ पकड़ें, सफलतम लोगों को फॉलो करें तो सफलता आपकी निश्चित होगी। And the next most important thing is Repeat and practice with proper feedback. ये लोग अपनी योग्यता को मजबूत बनाने के लिए एक ही चीज का प्रयास निरंतर करते हैं, इतनी बार करते हैं कि वो चीज उनके दिमाग में एक सॉफ्टवेयर की तरह फीड हो जाती है और सोते जागते उठते बैठते आते जाते खाते पीते हर समय उनको वही चीज, अपना वही लक्ष्य, अपना वही टारगेट दिखाई देता है। और साथ ही साथ अपने द्वारा किए गए कार्य का वो निरंतर फीडबैक लेते हैं और फीडबैक में जो रिव्यूज आते हैं उनको स्टडी करके उनको रीमॉडिफाई करते हैं और जीवन में हर सफलता को हासिल करते हैं। एंड थ्री Zone ऑफ वर्क का सबसे लास्ट Zone है वो है Panic Zone. बहुत सारे लोग Panic Zone में काम करते हैं क्योंकि कई बार वो मोटिवेशनल वीडियोस देखकर, कई बार मोटिवेशनल सेमिनार्स अटेंड करके, या कई बार मोटिवेशनल मूवीज देखकर, मोटिवेशनल सॉन्ग्स देखकर, या किसी भी व्यक्ति को देखकर वो इन्फ्लुएंस में आ जाते हैं, वो प्रभावित हो जाते हैं और वही काम करने की निरंतर प्रैक्टिस करना शुरू कर देते हैं। ये जाने अनजाने में कई बार गलत तरीके से चीज़ों को फॉलो करना शुरू करते हैं क्योंकि Panic Zone में उनको ये तो पता होता है कि सफलता हासिल करनी है, पर यह नहीं पता होता कि उसका सही तरीका क्या है। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग जब किसी बॉडी बिल्डर को किसी कंपटीशन में गोल्ड मेडल जीतते हुए देखते हैं या अपना बॉडी शो करते हुए देखते हैं तो उनको लगता है कि कल से मैं भी जिम जाना शुरू करूंगा, मैं भी बॉडी बनाऊंगा, मैं भी मसल बिल्डिंग करूंगा। और जो लोग 10 बजे उठते थे वो अचानक ही सुबह 5 बजे उठना शुरू करते हैं और बहुत जल्दी उनका ये सपना टूट जाता है क्योंकि Panic Zone में तुरंत आने के बाद वो तुरंत एग्जिट भी कर जाते हैं। मतलब वो निरंतर प्रयास नहीं करते, निरंतर प्रैक्टिस नहीं करते, जिसकी वजह से वो इन्फ्लुएंस हो जाते हैं और अपनी सफलता को हासिल करने से चूक जाते हैं। इसीलिए कहा जाता है कि केवल प्रयास करने से सफलता नहीं मिलती, सही दिशा में निरंतर प्रयास करने से ही सफलता हासिल होती है। ठीक इसी तरह से यदि आप अपने बिजनेस में, अपने प्रोफेशन में, अपनी प्रोफेशनल लाइफ में बहुत अधिक सफलता हासिल करना चाहते हैं तो आपको comfort zone से बाहर आना होगा, आपको learning zone में आना होगा, क्योंकि जितनी ज़्यादा लर्निंग करेंगे उतनी ज़्यादा आपकी अर्निंग भी बढ़ना शुरू हो जाएगी। इंपॉर्टेंट बात यह है कि लर्निंग के लिए आप सेमिनार्स अटेंड करें, वर्कशॉप अटेंड करें, अपने आप पर निवेश करें। जितना ज़्यादा आप सीखेंगे उतना ज़्यादा आप आगे बढ़ेंगे। अपनी लाइफ में आपके क्या सपने हैं, क्या लक्ष्य आप हासिल करना चाहते हैं और उन लक्ष्यों को हासिल करने में आपको क्या-क्या प्रॉब्लम आ रही है, आप कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। मैं कोशिश करूंगा कि मेरा अगला वीडियो उन सब्जेक्ट्स, उन टॉपिक्स, उन प्रॉब्लम्स पर हो, उनके सॉल्यूशंस पर हो जो आप अपनी लाइफ में फेस कर रहे हैं। इसीलिए यदि आप अपनी लाइफ में सफलता हासिल करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताएं कि क्या प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं। मेरा कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो इसके लिए Mettas club के इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर क्लिक करें। अपने friends and near and dear के साथ इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप और सोशल मीडिया के माध्यम से जरूर शेयर करें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।